हलो मित्रों जै मातादी मित्रों आज 13 अक्टूबर दिन रवीबार और साथी साथ आश्विन सुकलपक्ष की पुर्निमा तिती होने के साथ-साथ मीन रासी वालों को काफी फ्वाइदा देखने को मिल रहा है आईए जानते हैं में रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन वैपार, करियर और उनसे जुड़े बहुत सारे ऐसे पहलूप जो आपके आज और आने वाले दिनों को बैतर बनाने में काफी लाबकारी सिद्ध होंगे तो आईए जानते हैं में रासी वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है आज वे क्या करें और क्या ना करें आज आपको किन चीजों से सावधान होकर चलना है आज आपका लखी कलर और लखी नंबर कौन सा रहने वाला है ये भी आपको वीडियो में विस्तार से बत और ये हमारे गरहों और राशियों के परिवर्तन, अस्थान परिवर्तन के कारण सम्भभ होता है, अगर हम्रमें पहले से पता हो कि हमारे कल कैसा बीतने वाला है, तो हम अपने आज और बेहतर बना सकते हैं कुछ सरल से उपाई करके, तो आएए जानते हैं, आज आपको क्या करना चाहिए जिससे आपका आने वाला कल और आज बैतर हो चके और आपके लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन ये भी आपको बताते हैं मीन रासी वाले आज वैपार के मावलो में आपके इमन में नए विचार आ सकते हैं किसी काम में मित्रों की सलाह फायदेमंद सावित हो सकती है बारिबारिक दिष्टे मजबूत होंगे संतान पक्ष में कोई सुबसमाचार आपको मिल सकता है आज मालक्षमी की उपासना करने से आपको धनलाब हो सकता है आपको बता दें कि मा दुरुगा की उपासना करने से आपका वैपार में आ रही अर्चने आपकी दूर होंगी आरतिक परेसानियां खत्म हो जाएंगी आप अगर वैपार की तलास कर रहे हैं या नई स्टुडेंट एं चाट्र हैं तो आप अगर नई जोब की तलास कर रहे हैं तो आज आपको ये सारी चीजे मिलने की संभावना है कहीं से आपको सोबसमचार मिल सकता है आपको बता दें किसी समस्या का समधान आज आपको मिल सकता है आपके कामकाज की तारीफ भी हो सकती है आज बहुत से लोगों अपनी मन की बात मनाएंगे आज लोग आपकी बातों से परभावित होंगे आज आपको दिन बैतर बनाने के लिए जरुरत मंदों को खाना खिलाने चाहिए जिस से कि आपको लाव के अऊसर प्राप्त हों और आप आने वाले दिनों को और बैतर बना सकते हैं में रासी वाले जात्कों के उपर मालक्षमी की विशेश कृपा होने से आज आपका रुकावदन और धनलाव के इस्तिती बन रही है तो चलिए दोस्तों मित्रों आज आपका दिन बहतर हो इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमातादी अवसे लिखें